आज के इस वीडियो का टॉपिक है Explicit Intent. तो पिछले वीडियो में हमने देखा था इम्प्लिसिट इंटेंट के बारे में। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसको आप जाके अभी देख सकते हैं। उसके उसमें आपको पता चलेगा कि आपको इंटेंट होते कैसे हैं और इम्प्लिसिट इंटेंट के बारे में भी आपको पता चल जाएगा। तो आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं Explicit Intent. Explicit Intent कहाँ पे काम आता है, Explicit Intent से हम कर क्या सकते हैं। तो उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि Explicit Intent का काम क्या होता है।
Welcome to new era of Android app development और अब हम बनेंगे एंड्रॉयड के चैंपियन।
तो उससे पहले चलते हैं क्रोम पे, और क्रोम पे चलने के बाद यहाँ पे हम सर्च करेंगे व्हाट्सएप। मैंने व्हाट्सएप सर्च किया और यहाँ पे चल जाता हूँ मैं इमेज पे, और इमेज पे जाने के बाद मैं चलता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो आपको यहाँ पे बहुत सारे इमेजेस दिख रहे हैं। एक मिनट मैं इमेज को खोल लेता हूँ। तो देखो यहाँ पे आपको मल्टीपल टाइप के डिस्प्ले दिख रहे हैं। तो अब इंटेंट का काम क्या होता है, जैसे कि मान लो मैं इस बटन पे, यहाँ पे जो बटन है इस पे अगर मैं क्लिक करता हूँ और हमारे पास क्या क्या खुल जाता है, ये वाला एक्टिविटी खुल जाता है यहाँ पे, ठीक है। तो ये क्या किस किसके थ्रू हुआ, हमारा इंटेंट के थ्रू हुआ ये भी। अब जैसे कि मान के चलो मैंने इस पे क्लिक किया और इसकी मतलब डिटेल्स आ जाएगी मेरे पास। मान के चलो इसका नेम है, इसका नेम आ जाता है हमारे पास ऊपर, और इसका ऑनलाइन का स्टेटस आ जाता है हमारे पास। तो ये चीज़ भी किसके थ्रू हो रहा है, इंटेंट के थ्रू हो रहा है। यानी कि एक जगह से अगर हमें दूसरी जगह पे जाना हो तो वो किसके थ्रू हम करवाते हैं, इंटेंट के थ्रू करवाते हैं हम यहाँ पे। जैसे कि मान के चलो यहाँ पे मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शन खुलेंगे, और ऑप्शन खुलने के बाद जैसे कि मैं प्रोफाइल पे क्लिक करूँगा तो हम चल जाएंगे प्रोफाइल वाली एक्टिविटी पे। तो वो भी किसके थ्रू हो रहा है, इंटेंट के थ्रू हो रहा है। तो इससे क्या पता चलता है हमें कि अगर आपको एक जगह से दूसरी जगह पे जाना हो अपने मोबाइल डिवाइस में या फिर अपने एप्लीकेशन में, तो आपको उसको कैसे यूज़ करोगे, इंटेंट के थ्रू आप जा सकते हो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। तो मैं अपने ओपन कर लेता हूँ Android Studio को, और यहाँ पे बनाता हूँ मैं न्यू प्रोजेक्ट, और यहाँ पे बनाता हूँ मैं एम्प्टी व्यू एक्टिविटी। और नेक्स्ट किया मैंने, और यहाँ पे एप्लीकेशन का नाम डाल दूंगा मैं Explicit Intent, ठीक है। और मैंने किया एंटर। अब इस प्रोजेक्ट को हम बिल्ड होने देते हैं। जैसा कि आपको पता होगा इंटेंट जो होते हैं हमारे पास दो टाइप के होते हैं, एक होता है हमारा इम्प्लिसिट और एक होता है हमारा एक्सप्लिसिट। तो इम्प्लिसिट में तो उसको पता नहीं होता कि आपको कहाँ पे जाना है, लेकिन एक्सप्लिसिट में हमें पता होता है कि हमें कहाँ पे जाना है। तो अब हम इसको कोड करके देखेंगे, एक बार के लिए बिल्ड हो जाए फिर आपको पता चल जाएगा कि क्या करना है हमें। तब तक मैं थोड़ा सा इसको जूम कर लेता हूँ जिससे आपको अच्छे तरीके से ये दिखाई दे। और ये हमारा बिल्ड यहाँ पे हो चुका है कंप्लीट। अब हम मूव करते हैं अपने एक्टिविटी के तरफ, और एक्टिविटी में जाने के बाद हम करते हैं इसको स्प्लिट मोड में ओपन। अब देखो यहाँ पे मैं एट्रीब्यूट्स को ऑन कर लेता हूँ और इसको थोड़ा सा मैं और इधर की साइड एक्सपेंड कर लेता हूँ, ठीक है।
अब ये मेरे पास ये दिख रहा है, अब मैं इसको थोड़ा सा जूम करता हूँ। अब देखो यहाँ हमारे पास क्या है, फर्स्ट एक्टिविटी है। हम चाहते हैं कि एक यहाँ पे बटन हो और उस बटन के क्लिक पे हम क्या चल जाए, दूसरे एक्टिविटी पे हम चल जाए। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, ये हमारे इसका जो टेक्स्ट है इसको मैं सबसे पहले कर देता हूँ फर्स्ट एक्टिविटी और मैं करता हूँ यहाँ पे एंटर। तो यहाँ हमारे पास फर्स्ट एक्टिविटी आ चुका है। मैं इसको थोड़ा सा ऊपर ले लेता हूँ और इसको नीचे से कंस्टेंट हटा देता हूँ और ऊपर से थोड़ा सा मार्जिन मैंने दे दिया। अब इसके बाद मुझे क्या लेना है, एक बटन लेना है। तो मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ एक बटन। तो यहाँ पे मैंने ऐड किया बटन और बटन में मैंने डाल दिया मैं रैप कंटेंट, रैप कंटेंट और इसको भी मैं यहाँ पे कंस्टेंट कर लूँगा। और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, इसको मैंने लेफ्ट साइड से कंस्टेंट कर लिया, इसको मैंने राइट साइड से कंस्टेंट कर लिया और इसके अंदर जो मैं टेक्स्ट होगा वो लिखूंगा, इस बटन का टेक्स्ट। तो टेक्स्ट मैंने लिखा और यहाँ लिखूंगा मैं गो टू प्रोफाइल एक्टिविटी, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे ये तो लिख लिया। अब क्या करना है आपको, आप कुछ भी लिख सकते हो, आपको मतलब जहाँ पे जाना हो आप वो चीज़ लिख लेना यहाँ पे। और मैंने यहाँ पे लिखा है गो टू प्रोफाइल एक्टिविटी। तो अब इसके बटन की क्लिक पे हम क्या करेंगे, अपने प्रोफाइल एक्टिविटी में जाएंगे। तो यहाँ पे हमारे पास कोई एक्टिविटी तो है नहीं प्रोफाइल की, तो सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं, एक एक्टिविटी क्रिएट कर लेते हैं प्रोफाइल वाली। तो मैंने यहाँ पे न्यू पे com dot example dot x अपने प्रोजेक्ट के नाम पे मैंने यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे देखो रेस में दिखा देता हूँ आपको, लेआउट में सिर्फ एक ही एक्टिविटी है। तो मैं यहाँ पे न्यू पे जाऊँगा और न्यू पे जाने के बाद आपको एक्टिविटी मिल जाएगी और एक्टिविटी के बाद आपको क्या करना है, एम्प्टी व्यू एक्टिविटी सेलेक्ट करना है और इस एक्टिविटी का आपको जो भी नाम डालना है वो डाल लो। तो मैं यहाँ पे लिख रखा हूँ प्रोफाइल एक्टिविटी, तो मैं यहाँ पे लिख लूँगा प्रोफाइल एक्टिविटी। तो मैंने यहाँ पे प्रोफाइल एक्टिविटी लिख लिया और इसको मैंने क्या कर लिया, क्रिएट कर लिया। अब क्या करना है, हमें प्रोफाइल एक्टिविटी में कुछ भी नहीं करना है, हमें करना क्या है, इस वाले जो हमारा मेन एक्टिविटी है उसमें हमें काम करना है। तो यहाँ पे हमने ये डाल लिया। अब एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि बार बार हमें अपने एक्टिविटी में इनकी आईडी को क्या करना पड़ता है, फाइंड करना पड़ता है। और आईडी हम यहाँ पे डाल रहे हैं, जैसे कि मैंने डाल दिया आईडी और आईडी मैंने डाला इसमें प्रोफाइल प्रोफाइल बटन, ठीक है। मैंने ये प्रोफाइल बटन नाम से एक एक्टिविटी की आईडी डाल दी। अब देखो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मेन एक्टिविटी में जाने के बाद अपना, और यहाँ पे क्या करूँगा, इस आईडी को सबसे क्या करूँगा, पहले फाइंड करूँगा। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा एक वेल और यहाँ पे मैं डालूँगा प्रोफाइल बटन, मैंने ये डाल लिया और इक्वल टू करते हैं हम इसको एंड में जाने के बाद equal to button, sorry button नहीं, यहाँ पे हमें करना है फाइंड व्यू बाय आईडी और यहाँ पे हम डालेंगे क्या चीज़ है, वो हमारा बटन है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे बटन और यहाँ पे हम क्या करेंगे, उसका नाम डाल देंगे। तो R dot I D dot और ये हमारा कौन सा बटन था, प्रोफाइल बटन था, इसको हमने यहाँ पे सर्च कर लिया। अब ये जो एरर आ रहा है इसके लिए आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिक सॉल्व हो जाएगा। अगर इसको आपको सॉल्व करना है तो आप यहाँ पे भी क्लिक कर सकते हो, तो ये हमारा सॉल्व हो जाता है, ठीक है।
और आप नहीं भी करोगे तो भी यहाँ पे सॉल्व हो जाता है। तो कभी आपको डरने की ज़रूरत नहीं है कि हमारे पास एरर आ रहा है। तो ठीक है, मैंने यहाँ पे आईडी तो फाइंड कर ली। अब मुझे क्या करना है, प्रोफाइल वाले बटन पे क्या करना है, इंटेंट लगाना है। जैसे मैं उस पर प्रोफाइल वाला जो बटन है हमारा, जो हमारा ये बटन है गो टू प्रोफाइल, इस पे जैसे मैं क्लिक करूँगा तो क्या होगा, हमारे दूसरे एक्टिविटी पे चल जाएगा। और अगर आपके साथ भी कभी ऐसा होता है तो आपको कुछ नहीं करना है, एक बार कहीं पे भी क्लिक कर दो और आर दबा दो, तो इससे क्या हो जाएगा, हमारा लेआउट रिफ्रेश हो जाएगा। लेकिन फिर भी नहीं आए तो आप क्या कर सकते हो, बिल्ड पे जाने के बाद आपको इसको रीबिल्ड कर लेना है। तो जैसे आप रीबिल्ड करोगे तो ये हो जाएगा सही। और अगर फिर भी सही नहीं होता है तो आपको कुछ नहीं करना, आप अपने एप्लीकेशन को रन करना, ऑटोमेटिक वो सही हो जाता है। ठीक है, क्योंकि ये ख़राब नहीं हुआ था हमारे पास, वो बस ऑटोमेटिक हट गया था। तो अब चलते हैं हम अपने मेन एक्टिविटी पे। अब क्या करना है, इस बटन पे हमें क्लिक लगाना है। तो हम यहाँ पे उसको किस में फाइंड कर रखे हैं, प्रोफाइल बटन में। तो मैं यहाँ पे लगाऊंगा profile button dot set on click listener. तो यहाँ पे मैंने सेट ऑन क्लिक लिसनर लगाया। अब इस पे हम क्या करना चाहते हैं, हमें ये बताना है। तो यहाँ पे हम Explicit Intent के बारे में पढ़ रहे हैं, तो हम यहाँ पे लिखेंगे इंटेंट। देखो सबसे पहले लिखेंगे, एक बनाएंगे हम वेरिएबल, उसका नाम डालेंगे हम इंटेंट, आप कुछ भी डाल सकते हो, और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको इंटेंट के। तो देखो यहाँ पे मैंने आप इंटेंट सेलेक्ट कर लेना, और इंटेंट सेलेक्ट करने के बाद आपको एक ब्रैकेट लगाना है। अब देखो यहाँ पे दो चीज़ पास होती है, एक तो इस कॉन्टेक्स्ट पास होता है और एक हमारे पास क्या होता है उसका यूआरआई पास होता है, या फिर आप जहाँ पे भी जाना चाहते हो वो आपको यहाँ पे पास करना रहता है। तो मैं यहाँ पे क्या चाहता हूँ कि यहाँ से, यानी कि कहाँ से आपको जाना है, मतलब मेन एक्टिविटी से आपको कहाँ पे जाना है वो बताना है। तो मेन एक्टिविटी के लिए हम यहाँ पे लिख देंगे दिस, ठीक है, और दिस के बाद आपको लगाना है कॉमा, और इसके बाद आपको बताना है कि आपको कहाँ पे जाना है। तो हमें कहाँ पे जाना है, प्रोफाइल एक्टिविटी टू पे। तो हम यहाँ पे लिखेंगे प्रोफाइल एक्टिविटी, और इसके बाद लगाएंगे स्कोप रेजोल्यूशन यानी कि कॉलन कॉलन, और यहाँ पे लगाएंगे हम क्लास डॉट जावा। तो यहाँ पे हम यहाँ पे जा सकते हैं। अब क्या करना है, हमें एक छोटा सा काम करना है, यहाँ पे स्टार्ट एक्टिविटी लिखना है आपको, और एक्टिविटी लिखने के बाद आपको पास क्या कर देना है, ये वाला वेरिएबल आपको इसमें पास कर देना है। तो यहाँ पे मैं ये देखो, ये ये वैसे भी हमारे पास क्या क्या मांगता है, इंटेंट मांगता है। ये देखो यहाँ पे मैंने होवर कर रखा है, यहाँ पे मैंने होवर कर रखा है, तो ये क्या बताएगा आपको, इसको इंटेंट, या फिर आप इसमें क्या पास कर सकते हो, बंडल पास कर सकते हो। तो बंडल वाला काम हम बाद में देखेंगे, इसमें हम सिर्फ ओनली इंटेंट के बारे में देख रहे हैं। तो यहाँ पे सॉरी हमें क्या डालना है, इंटेंट डालना है। तो मैंने यहाँ पे जो इंटेंट में क्या डाल रखा है मैंने, इंटेंट वाला वेरिएबल, तो आपको इस वेरिएबल को आपको यहाँ पे पास कर देना है। अब कुछ नहीं करना है, आपको इसको रन करना है, और रन करने के बाद आपको दिखाते हैं कि हुआ क्या इस कोड से। बिल्ड को खोल के देख लेता हूँ कि कोई एरर ना आ जाए। तो हमारा एप्लीकेशन लॉन्च हो चुका है और हमारे पास आ चुका है क्या, गो टू प्रोफाइल वाला एक्टिविटी। लेकिन एक चीज़ मैं आपको पहले दिखा दूं, एक्टिविटी प्रोफाइल में हमने कुछ भी कोड नहीं कर रखा है। तो मैं यहाँ पे एक क्या करूँगा, इसका बैकग्राउंड का कलर चेंज कर देता हूँ मैं। एक तो मैंने इसको सेलेक्ट किया, यहाँ पे सर्च करता हूँ मैं बैकग्राउंड, और बैकग्राउंड का कलर मैं यहाँ से डाल देता हूँ, एक खुद से कलर डाल देते हैं हम यहाँ पे। तो हमने ये कुछ येलो इस टाइप का कलर हमने यहाँ पे डाल लिया। अब इसमें एक टेक्स्ट व्यू डाल देंगे हम, और इसका टेक्स्ट व्यू का हम कर देंगे सबसे पहले कंस्टेंट, और इसके अंदर टेक्स्ट व्यू के अंदर हम लिख देंगे प्रोफाइल एक्टिविटी, ठीक है, मैंने ये लिख दिया। अब देखो इसमें प्रोफाइल एक्टिविटी हमारे पास लिखा हुआ आ रहा है। तो अब इसको मैं वापस से रन करता हूँ और अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखो ये हमारे पास फर्स्ट एक्टिविटी है, ये हमारे पास फर्स्ट एक्टिविटी है। हम जैसे अब इस पर क्लिक करेंगे तो हम कहाँ पे पहुँच जाएंगे, अपने प्रोफाइल एक्टिविटी पे पहुँच गए। तो यही होता है हमारा इंटेंट। अब देखो, तो I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि आपका इंटेंट क्या है। अब आप वापस अगर इसमें बैक करोगे तो आप क्या कर सकते हो, बैक जा सकते हो। लेकिन मान के चलो आपके पास यहाँ पे भी एक बटन है, तो इस बटन से भी आप क्या कर सकते हो, वापस से क्या कर सकते हो, इस वाले एक्टिविटी में इसको भेज सकते हो। तो यहाँ पे भी सेम काम करेंगे हम, एक बटन हमने ऐड किया, इसको हम कर लेंगे सबसे पहले कंस्टेंट। तो मैंने इसको कंस्टेंट कर लिया। इस बटन की आईडी क्या है हमारे पास, बटन है। तो एक चीज़ मैं और आपको मैं यहाँ पे सिखाता हूँ, स्प्लिट में चलते हैं। अब मान के चलो आप इसके आईडी के फाइंड नहीं करना चाहते आप इस बटन की आईडी को, तो आप यहाँ पे क्या करोगे, यहाँ पे लिखोगे ऑन क्लिक। लेकिन ऑन क्लिक अब जो है डेप्रिकेटेड हो चुका है, तो आपको इसको यूज़ करना ही मत छोड़ो, क्योंकि यहाँ जो कटा हुआ आ जाता है इसका मतलब क्या होता है, डेप्रिकेटेड है वो। तो मैं यहाँ पे हटा देता हूँ। अब डायरेक्ट इसको हम क्या कर लेते हैं, मेन एक्टिविटी प्रोफाइल में चलते हैं और यहाँ पे जाने के बाद इसको क्या करेंगे, हम सेम एक वेरिएबल बनाएंगे और इसको सबसे पहले फाइंड करेंगे। तो ये हमारा क्या है, बटन है, तो हमने इसको बटन लगाया, इक्वल टू कर दिया हमने इसको फाइंड व्यू बाय आईडी, और यहाँ पे डालेंगे हम किस टाइप का है, हमारा बटन है, तो हमने यहाँ पे बटन डाल दिया और यहाँ पे हम डाल देंगे हमारा कौन सा बटन है, R dot I D dot, और ये हमारा कौन सा है, बटन है, ठीक है। अब यहाँ पे आप इस पर क्लिक करके देख सकते हो कि हमारा कौन सा वाला बटन है, तो यही बटन था हमारा, तो यहाँ पे हम आ चुके हैं। तो उस पर क्लिक करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, कंट्रोल प्लस आप लेफ्ट क्लिक करोगे अपने माउस का तो आप यहाँ पे पहुँच जाओगे आपको जहाँ जाना है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे एक सेम एक हम इंटेंट बनाएंगे। तो यहाँ पे हम वेल बनाया, इंटेंट डाला और इक्वल टू कर देंगे हम इसको इंटेंट के, कैपिटल I डालना है यहाँ पे, मेक श्योर, ठीक है। और यहाँ पे मैंने इंटेंट डाला और इसके बाद आपको यहाँ पे क्या पास करना है कि कहाँ पे आपको जाना है। तो यहाँ पे हम डालेंगे this, capital this नहीं स्मॉल this, और यहाँ पे हम डाल देंगे मेन एक्टिविटी में जाना है हमें, तो main activity scope resolution class dot Java, ठीक है। और यहाँ पे हम क्या कर देंगे, स्टार्ट एक्टिविटी, और यहाँ पे हम क्या पास कर देंगे, अपना इंटेंट पास कर देंगे। That's it. ये एरर आ रहा है, ऑटोमेटिक अब यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा। मैंने एप्लीकेशन को रन किया और अब देखो हमारे पास वहाँ पे बटन आएगा, उससे हम वहाँ पे जा पाएंगे। देखो अब यहाँ पे मैंने क्लिक किया तो मैं आ, गो टू प्रोफाइल पे क्लिक किया और ये ऑटोमेटिक यहाँ पे हमारे पास आ रहा है, because हमने इस बटन को यहाँ पे यूज़ ही नहीं किया। तो यहाँ पे हमें क्या करना था, इंटेंट का वेरिएबल नहीं बनाना था, सॉरी यहाँ पे हमें क्या करना था, button dot set on click listener, और इसके अंदर जाके हमें ये वाला कोड करना था। तो मैंने इसको यहाँ पे पेस्ट किया। अब मैं इसको वापस से रन करता हूँ। अब देखो मैंने गो प्रोफाइल पे क्लिक किया और ये हमारे पास बटन आ गया। अब मैं इस बटन पे क्लिक करूँगा तो वापस मैं प्रोफाइल वाले एक्टिविटी पे पहुँच जाऊँगा, ठीक है।
अब एक चीज़ और मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, जैसे देखो मैंने तीन बार वहाँ पे गया तो मैं बैक करूँगा तो वापस एक एक्टिविटी पे आऊँगा, इस पे आऊँगा और फिर अब जाके मैं क्या कर पाऊँगा, यहाँ पे क्लोज़ कर पाऊँगा। तो इससे बचने के लिए हमारे पास क्या तरीका होता है और ये हो क्या रहा है हमारे पास, बेसिकली होता क्या है, हमारे पास कुछ भी एक्टिविटी, हम किसी भी एक्टिविटी में जाते हैं तो वो क्या होता है, स्टैक के थ्रू हमारे पा, हमारे पास बनता रहता है। मान के चलो एक बकेट है मेरे पास, यानी कि मान लो मेरे पास एक बकेट है या फिर एक बाल्टी है, तो उसमें मैंने कुछ डाला और उसके ऊपर हमारे पास वापस अगर कुछ डालेंगे, मतलब अगर कुछ और डालना होगा तो वो उसके ऊपर ही जाएगा, अगर और कुछ डालना होगा तो उसके ऊपर ही आएगा। लेकिन हम जब वापस अगर कुछ हटाएंगे तो ऐसा नहीं है कि हम डायरेक्ट हम नीचे वाला चीज़ हटा सकते हैं या उसके बीच वाला चीज़ हटा सकते हैं। हमें कैसे हटाना पड़ता है, सबसे पहले ऊपर वाला हटेगा, फिर उसके बाद वाला हटेगा, फिर उसके बाद वाला हटेगा। तो यहाँ पर भी क्या हो रहा है, ऐसा ही कुछ हो रहा है। मैं जैसा आपको रन करके दिखाता हूँ, जैसे मैं गो प्रोफाइल पे गया, फिर मैं बटन पे गया, तो ये वापस गो प्रोफाइल पे गया, वापस बटन पे गया। तो अब क्या हो गया, चार बार हमने क्या कर लिया, इस पे चीज़ें बाल्टी में हमने भर दी है। तो अब एक एक करके निकलेगा, तो मैं इसको बैक करूँगा तो वापस यहाँ पे आया, फिर वापस बैक करूँगा तो यहाँ पे आया, फिर वापस बैक करूँगा तो यहाँ पे आएगा, फिर वापस बैक करूँगा तब हमारे पास लास्ट वाली जो थी वो वो चीज़ हमें दिख रही है। ठीक है, अब मैं बैक करूँगा तो ये क्लोज हो जाएगा। तो लेकिन अब यहाँ इस बच, इससे बचने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, जहाँ पे भी आपने इंटेंट लगाया है लास्ट में, तो वहाँ पे क्या करवा दो, उसको हम करवा देंगे फिनिश। जैसे मैं फिनिश करवाऊँगा फिनिश करवाऊँगा तो क्या होगा कि जैसे हम उस पर गए ना तो ऑटोमेटिक क्या कर देगा, जाने के बाद वो पीछे वाले चीज़ को क्या होगा, ऑटोमेटिक वहाँ से हटा देगा। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे फिनिश लगा दिया और इसको फिनिश को हम यहाँ पे भी लगाने वाले हैं, तो यहाँ पे भी मैंने क्या कर दिया, फिनिश कर दिया। तो अब क्या होगा, अब देखो मैंने इसको वापस से रन किया, अब देख लेते हैं। अब देखो जैसे मैंने गो एक्टिविटी पे गया और यहाँ पे वो होम बैक बटन पे किया। अब मैं बैक करूँगा तो आपको क्या लग रहा होगा कि हम कहाँ पे जाएंगे, अपने वापस से ग्रीन वाले मतलब प्रोफाइल वाले एक्टिविटी पे जाएंगे। तो लेकिन देखा अब क्या होगा, ऑटोमेटिक एप्लीकेशन क्लोज कर गया। ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि देखो जैसे मैंने इस गो गो वाले बटन पे क्लिक किया ना तो ये चीज़ चला, सबसे पहले ये बटन पे क्लिक हुआ, उसके बाद ये वाला चीज़ चला, उसके बाद ये हमारे स्टार्ट एक्टिविटी होते ही हम दूसरे एक्टिविटी में पहुंच गए। लेकिन पहुंचने से पहले क्या हुआ, यहाँ पे इस वाली एक्टिविटी को हमने क्या कर दिया, फिनिश कर दिया, यानी कि उसको स्टैक के अंदर से हमने निकाल दिया। तो जैसे मैंने इस पर क्लिक किया तो वहाँ से क्या हुआ, ये पीछे वाली जो एक्टिविटी एक्टिविटी थी वो हमारे पास हट चुकी है। अब मैं यहाँ से भी अगर बैक करूँगा तो हमारा एप्लीकेशन क्लोज कर जाएगा। तो बेसिकली हमने यहाँ पे ये किया। Okay, so that's all for today's video. अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो कुछ भी तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और या जैसा कि आपको पता होगा कि ये सीरीज़ चल रही है, जो भी हमारे पुराने वीडियो है जिनमें आपको टॉपिक समझने में दिक्कत हुई हो या फिर आपको वॉइस वगैरह में इशू हो, तो उसको हम यहाँ पे फिक्स कर रहे हैं। तो आपको किसी वीडियो में कोई इशू हो तो आप इसको हमें कमेंट में बता सकते हैं, और आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो भी आपको क्या करना है, हमें एक कमेंट ज़रूर करना है, ठीक है। और एक और छोटी सी बात, जैसा कि आपको पता होगा कि आप लोग हमारे वीडियो तो देख तो लेते हो लेकिन आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, तो आप प्लीज़ मेक श्योर कि आप सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे सिक्सटी सेवन परसेंट जो लोग हैं वो हमारे वीडियो को देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, और सिर्फ ओनली जो सब्सक्राइब कर रखा है उन्होंने कर रखा है थर्टी थ्री परसेंट लोगों ने हमें यहाँ पे सब्सक्राइब कर रखा है। तो आप भी एक बार छोटा सा काम कर दो कि आप हमें सब्सक्राइब ज़रूर करो। Thank you.